कोरोना की दूसरी लहर कम होते ही राजनेता घरों से बाहर निकलने लगे और अपने अपने क्षेत्र में जिसको जैसा मौका मिला, किसी को वैक्सीनेशन कैंप का मौका मिला तो उन्होंने वैक्सीनेशन कैंप लगाना शुरू किया, किसी ने आटा चावल दाल यानी कि राशन बांटना शुरू किया, किसी ने सड़क बनवाना शुरू किया। मतलब साफ है कि जिसको जिसका जिस चीज़ का मौका मिला, जैसे उनको मौका मिला वो वैसा काम करने लगे। और इसी बीच एक और चीज़ निकल करके आई, पक्ष और विपक्ष, समर्थन और विरोध। ये राजनीति का बेस है। जितने लोग जनप्रतिनिधि के पक्ष में होते हैं या किसी अपने नेता के पक्ष में सारी बातें करते हैं, कोशिश ये होती है कि एक नेता के जितने ज़्यादा फॉलोअर, जितना ज़्यादा समर्थन, उतना ज़्यादा वोट की संभावनाएं बढ़ जाना। लेकिन कई बार ये समर्थनकर्ता ये नहीं समझ पाते कि उनके नेता के लिए क्या जरूरी है, क्या जरूरी नहीं है। कई बार समर्थन करते करते आप ऐसे शब्दों का चयन कर लेते हैं, आप ऐसे विषयों को उठा देते हैं जिन विषयों को संभालना उनके नेता के बस की बात नहीं होती। अब Roorkee में अगर हम बात करें तो Roorkee में विधानसभा के इलेक्शंस हैं। विधानसभा के इलेक्शंस को लेकर के जितने भी नेता हैं अपनी अपनी दावेदारी करना शुरू कर चुके हैं। दूसरी तरफ जो सत्ताधारी विधायक हैं प्रदीप बत्रा जी, उनके लोग उनके बचाव में आने लगे हैं, क्योंकि सत्ता में वो हैं तो उनके विपक्ष में जितने भी लोग होंगे, ये जनरल सी बात है कि उनके विपक्ष में ही कहलाएंगे। अब समर्थन की बात करते हैं तो समर्थन में दीपक अरोड़ा जी हैं जो प्रदीप बत्रा का समर्थन करते हैं, और समर्थन करते हुए उनका एक स्टेटमेंट, बहुत प्यारा स्टेटमेंट, जैसा कि सभी समर्थकर्ता का होता है, आएगा तो प्रदीप बत्रा ही। अब उनसे किसी ने पूछा होगा या नहीं पूछा होगा ये हमें नहीं पता, लेकिन उन्होंने स्वेच्छा से फेसबुक पर यह बात चिपका दी जो आप स्क्रीन पर इस समय देख रहे हैं कि आएगा तो प्रदीप बत्रा ही। लोगों को टैग भी किया। अब जाहिर सी बात है, सोशल मीडिया में अगर आप स्वतंत्र रूप से कुछ भी पेश करते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करने का अधिकार भी जनता को उतना ही है। अब समर्थन करता तो समर्थन में थंब कर देते हैं या जय हो कर देते हैं, हंड्रेड परसेंट ट्रू लिख देते हैं, लेकिन कुछ विरोधी ऐसे भी होते हैं जो साफ तौर पर अपना पक्ष पेश कर देते हैं। विरोधी कहूं या क्या, ये आप सोचिए। Mk Tyagi जी जो लिखते हैं कि इनकी उपलब्धि है, गिनवाने जा रहा हूं मैं आपको, Roorkee शहर की एक पुलिस चौकी डकार गए, Mk Tyagi का स्टेटमेंट। दूसरी उपलब्धि, शहीद चंद्रशेखर आजाद चौक डकार गए, रामनगर बस स्टैंड डकार गए थे जो जागरूक जनता ने बचा लिया, मतलब तीसरा डकारने वाले थे, बच गया। चौथी चीज, हमारे मार्केट पश्चिम अंबर तालाब के सभी पेशाब घर डकार गए, और नहर के इधर यानी Roorkee पुराने शहर का तो विकास ही डकार गए। तो क्या कोई विधायक प्रेमी या स्वयं विधायक जी का इस पर कोई जवाब है?
लेकिन अब ये स्टेटमेंट है, अब जाहिर सी बात है कि विधायक जीतेगा तो विधायक प्रदीप बत्रा ही, ये बात अच्छी बात है, अपनी खुशी से कोई बात पेश कर देनी चाहिए। लेकिन ये भूल गए थे कि भाई अपोजिशन वालों के पास भी अपने पास उनका डेटा है, तो डेटा में पेश कर दिया, कोई कोई जवाब दे सकता है तो जवाब देने के लिए उन विधायक प्रदीप बत्रा का सपोर्ट करने के लिए एक व्यक्ति आते हैं जिनका नाम है भरत कपूर, बहुत खास माने जाते हैं विधायक प्रदीप बत्रा के। उनका स्टेटमेंट सुन लीजिए। कहते हैं कि त्यागी जी आपने उनकी डकारने वाली उपलब्धियां तो बताएं, पर जो उन्होंने Roorkee की जनता के लिए विकास कार्य किए हैं उसके बारे में भी कुछ बताना चाहिए। कोविड काल में कोई भी नेता या आप अपनी एक भी उपलब्धि बताएं जो माननीय विधायक प्रदीप बत्रा जी के बराबर तो नहीं पर आसपास ही हो। मतलब देखिए ये बड़ाई भी कर रहे हैं कि विधायक प्रदीप बत्रा के बराबर तो छोड़ दो, आसपास भी अगर हो उपलब्धि तो बता दो। तो जाहिर सी बात है समर्थकर्ता का एक काम होता है कि अपने अपने नेता का गुणगान करना, अच्छी तरीके से गुणगान किया, कोई दिक्कत नहीं। हो सकता है मैं इनको न्यूट्रल मान लेता हूँ, लेकिन न्यूट्रल मान मान भी लूँ तो भी समर्थन तो करते हुए नजर आ रहे हैं। अब न्यूट्रल क्यों मान रहा हूं मैं, इसका कारण आपको मैं बताऊंगा। जो माननीय विधायक प्रदीप बत्रा जी के बराबर तो नहीं पर आसपास ही हो, अपनी एक उपलब्धि बताएं तो आपने किसी की कोई मदद की होगी। प्रदीप बत्रा जिंदाबाद जिंदाबाद, आएगा तो प्रदीप बत्रा ही। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छा स्टेटमेंट, मतलब दिल खुश हो गया। जितने भी लोग प्रदीप बत्रा के सपोर्टर हैं उनका दिल खुश हो गया। खुश होना चाहिए क्योंकि जाहिर सी बात है आपके अगर नेता का बड़ाई हो रही है, आपके नेता की तारीफ हो रही है तो आपको खुश होना चाहिए। Mk Tyagi का बिल्कुल जवाब बहुत, क्योंकि देखिए ये ये क्या है, वाद विवाद होता रहता है। Mk Tyagi क्या लिखते हैं, बिल्कुल सही कहा भाई साहब आपने, कोरोना काल में पाँच सौ रुपये का चालान मारना क्या कोई कम बात है? आम व्यापारियों का तो एक एक पैसे से बुरा हाल है और विधायक साहब फैमिली के साथ टूर पर हैं। चलो ये फैमिली वाली बात तो छोड़ देते हैं, हम बात करते हैं राजनीति की। भरत कपूर साफ तौर पर यह बात कहते हैं कि त्यागी जी आपने उनकी डकारने वाली उपलब्धियां तो बताई। अब उनको एक बात समझ में नहीं आया कि नेताजी की तारीफ करनी थी, लेकिन तारीफ करने के साथ साथ वो ये भी बोल गए कि आप डकारने वाली बात तो बता रहे हैं पर आप बड़ाई भी बताई जो कोविड केयर में काम किया। अब इनको उपलब्धि बतानी थी, कम से कम पांच निगेटिव चीज़ थी तो इनको दस पॉजिटिव चीज़ बतानी थी, लेकिन ये भूल गए, ये भूल गए और उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि आप, आप सिर्फ डकारने वाली बात बता रहे हैं, डकारा है इस बात को स्वीकार भी कर लिया। तो ऐसे ऐसे जो कमेंटधारी लोग हैं, ऐसे ऐसे जो समर्थक हैं, ऐसे समर्थकों से मैं साफ साफ उन नेताओं को कहना चाहता हूं कि भैया बच के रहिए। आप कुछ करेंगे या नहीं करेंगे, आप वोट को कितना तब्दील अपने पक्ष में करते हैं, या हो सकता है कोई अपने विपक्ष में भी लेकर के आए, कैसा भी लेकर के आता है, लेकिन ऐसे कमेंट करने से मैं तो निश्चित तौर पे कह सकता हूं वोट जाएगा, आएगा नहीं। मतलब ऐसे कंडीशंस में आएगा तो प्रदीप बत्रा ही, पर वोट कहाँ जाएगा इसका कुछ पता नहीं है, क्योंकि ऐसे समर्थक जो खुद इस बात को स्वीकार कर रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं इन पांच बातों में सच्चाई नजर आती है, क्योंकि जो प्रतिनिधि रहे हैं, जो बिल्कुल करीबी हैं, उस वो भी इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि आप सिर्फ डकारने वाली बात बता रहे हैं, मतलब डकारा इस बात को स्वीकार कर लिया। तो दोस्तों, ऐसे अब वाद विवाद, पक्ष विपक्ष और उत्तर प्रत्युत्तर की चीज़ें चलती रहेंगी। अब आपको ये सोचना होगा और गौर से देखिएगा पूरे विधानसभा को। इस विधानसभा से रिलेटेड हर एक जानकारी हम आपको देंगे। आसपास की विधानसभाएं हों या Roorkee विधानसभा का पूरा क्षेत्र आपको नजर आएगा, आपको समझ में आएगा कि इस विधानसभा में क्या कुछ नया होने वाला है। हर एक चीज़ पे बारीकी से नजर रहेगी। और मैं साफ-साफ कह रहा हूं कि भाई, अगर आपको समर्थन या विरोध करना है तो किसी लॉजिकल बेस पे करो। अगर विदाउट किसी लॉजिकल बेस पे करेंगे तो ये आपके नेता के हित में नहीं होगा। मैं भरत कपूर जी का समर्थक हूँ, भारत कपूर जी अच्छे इंसान हैं, Mk Tyagi जी अच्छे इंसान हैं, शहर के सम्मानीय नागरिक हैं दोनों। तो दोनों लोगों की बात में तो बिल्कुल सही है, पर फंस रहे हैं विधायक प्रदीप बत्रा जी। इस बात को लेकर के समझना चाहिए विधायक जी को भी, और मैं कहता हूं ऐसे नेताओं को भी समझना चाहिए कि भाई अपने समर्थकों को थोड़ा सा कंट्रोल में कीजिए, नहीं तो ऐसे समर्थक लुटिया डुबा देंगे। कैसे डुबाएंगे? ऐसे ऐसे चीज़ों को एक्सेप्ट करके। अब अब इसका क्या जवाब विधायक प्रदीप बत्रा जी देंगे कि इन सब पांच चीज़ों को डकारा है उन्होंने या नहीं डकारा है, या इन सब पांच चीज़ों, ये पांच चीज़ें गई कहाँ हैं, या और भी लिस्ट लंबी तो नहीं है कहीं जो डकार गए शब्द को एक्सेप्ट कर लिया गया है भरत कपूर जी के द्वारा। दीपक अरोड़ा जी का कमेंट था, भरत भरत कपूर जी ने उस चीज़ को और हवा दे दी। ऐसे तमाम जानकारियां रहेंगी, ऐसे तमाम मुद्दे रहेंगे जिसको लेकर के हम आपके पास जरूर आते रहेंगे। आपका विचार इस पूरे डकारने वाले मुद्दों को लेकर के क्या है, और विधायक प्रदीप बत्रा जी को लेकर के जो भरत कपूर जी ने जिस बात को एक्सेप्ट किया है कि आपने सिर्फ डकारने वाली बात कही, आपने उपलब्धियां नहीं बताई, और उपलब्धियों के नाम पर सिर्फ एक उपलब्धि उन्होंने बताई कि कोरोना काल में उन्होंने कोविड केयर सेंटर चलाया, बिल्कुल सही बात है, लेकिन सड़क की बात उनको करनी चाहिए थी या और भी सारे विषय हैं उनको करनी चाहिए थी, लेकिन शायद भूल गए, क्योंकि समर्थन करना होता है, बहुत जल्दी समर्थन करता करना होता है। जल्दी समर्थन करने के चक्कर में ना पड़िए, सोच समझ के कमेंट कीजिए, सोच समझ के अपना पक्ष रखिए, क्योंकि आपके एक पक्ष रखने से आपके नेता का फायदा या नुकसान होना है। ऐसे तमाम जानकारियों के लिए और ऐसे तमाम जो अच्छी बुरी चीज़ें हैं Political Analysis के लिए बार बार देखते रहिए the Newswala network. Video को लाइक शेयर जरूर कर लीजिए। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया।